सो जय श्री कृष्णा, कैसे आप लोग? Welcome back to my YouTube channel guys. और आज मैंने ले लिया एक coconut. एक्चुअली इसके अंदर अच्छा खासा coconut था और जो इसका बाहर का कवर था वो मम्मी ने बोला कि कुछ बना रही हो तो बना लो, तो मैंने अपना दिमाग लगाया और मैंने बोला कि हाँ मुझे दे दो, क्योंकि मेरे को कबाड़ बहुत पसंद है, इसीलिए मैंने इसे रख लिया। काफ़ी टाइम बाद रखने के बाद मैंने सोचा आज कुछ बना लिया जाए, छुट्टी भी थी और संडे भी था, तो इसको मैंने निकाला और फिर उसके बाद इसमें बेस कलर अप्लाई किया। बेस कलर अप्लाई करने के बाद इसको फटाफट मैंने ला, जो बैकग्राउंड है उसे मैंने ब्लू में रखा, लाइट ब्लू में रखा, काफ़ी प्यारा लग रहा था और ये कलर काफ़ी अच्छा भी लगता है, इसलिए मैंने इसको स्काई में रखा। इसके बाद मैं सोच रही थी इसमें क्या डिज़ाइन करूँ, जैसे मैं कलर कर रही थी इसमें आ, सोच ही रही थी कि इसके आगे मैं क्या बनाऊँगी, तो मैं ऐसे पहले मैंने सोचा इसके अंदर अच्छे से एक छोटा सा मैं मिनिएचर क्रिएट करूँगी या पेंटिंग वॉल कुछ भी वॉल हैंगिंग या कुछ भी कर लूँगी। बट फिर धीरे धीरे मुझे समझ आया कि मुझे इस क्यों ना इसमें स्टोन लगाना चाहिए, काफ़ी अच्छा प्यारा सा लगेगा। coconut के जो कवर है उसके अंदर एक छोटे छोटे स्टोन लगा दिए और एक मेरे पास ना एक छोटा सा लकड़ी का पीस पड़ा हुआ था और ये काफ़ी अच्छा लगा था और इसके ऊपर मैंने लगा दिए, लकड़ी के ऊपर मैंने एक बेस दिया था, जो कार्डबोर्ड का बेस दिया था, उसके ऊपर मैंने अप्लाई किया था स्टोन। तो स्टोन को मैंने गोंद से चिपका दिया था अच्छी तरीके से। फिर इसमें मैंने दोनों को अच्छी तरीके से जब चिपका दिया है तो इसमें कलर किया। फिर सोचा कि कुछ अच्छा सा बना दिया जाए, तो बहुत ही आ, सोच विचार करके फिर मैंने आ, ये ट्राई किया। आप देख सकते हैं, आप बताना कि क्या मैंने बनाया है। ठीक है, काफ़ी अच्छा लगा। तो ऐसे कर कर के ये मैंने तैयार किया था अपना एक छोटा सा क्राफ्ट, जो मुझे तो काफ़ी अच्छा लगा। देखते हैं आप लोगों को अच्छा लगता है कि नहीं लगता है। बाकी मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। प्लीज़ गाइस सपोर्ट कीजिए, क्योंकि मैंने काफ़ी टाइम बाद अपना ये वाला चैनल जो है फिर से रनिंग पे लगाया है, क्योंकि पहले जब मैं क्राफ्ट वगैरह बहुत कम करती थी, पेंटिंग वगैरह, तो तब मैंने स्टार्ट किया था। फिर स्टडी के चक्कर में मैंने यहाँ पर ड्रॉप कर दिया था यूट्यूब में चैनल चैनल तो बना दिया था, कुछ वीडियो अपलोड की थी, उसके बाद मैंने ड्रॉप कर दिया था क्योंकि स्टडी थी, तो इसीलिए स्टडी के चक्कर में नहीं अपलोड कर पाती थी। अब मेरी स्टडी कंप्लीट है और मैं, मुझे बहुत अच्छा लगता है क्राफ्ट करना और पेंटिंग भी करना, इसीलिए मैं रोज़ वीडियो डालने की पूरी कोशिश करती हूँ। एक आधा दिन ऐसा हो जाता है कि नहीं डाल पाती हूँ। तो चलिए, मेरी आपने सारी कहानी तो सुन ली है। तो मेरी इस कहानी से मेरा जो क्राफ्ट मैं बना रही हूँ वो भी कंप्लीट हो गया है। अब मैंने जो लकड़ी था वो तो बहुत पुरानी सी थी, तो उसे भी मैंने कलर दे दिया था। तो एक कलर देने से ना फिनिशिंग आ जाती है, अच्छा लग रहा था। फिर मैंने इसके बैकग्राउंड में भी जो coconut का आ, कलर होता है वही अप्लाई कर दिया था। तो मैंने बर्न शाइना लेके इसमें कलर अप्लाई कर दिया था। ऐसे ही क्रिएटिविटी आप भी कर सकते हैं। गाइस, यहाँ मेरा जो क्राफ्ट का है वो लास्ट मेरा रहा है यहाँ पे कलर करना। तो मैंने ऑलमोस्ट यहाँ पे कलर तो कर ही दिया है, थोड़ा बहुत रह गया था। तो इसको मैंने बहुत ही, जब भी आप कलर करते हैं तो उस हर कलर को सूखने दीजिए, अच्छे से ड्राई होने दीजिए, फिर देखिए उसका कलर कितना प्यारा लगता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं एक छोटा सा मैंने यहाँ पे कितना प्यारा सा लग रहा है। आप ऐसे करके बहुत सारे DIY कंप्लीट कर सकते हैं और वीडियो अपलोड कर सकते हैं। और आप देख सकते हैं कितना प्यारा लग रहा है ये, मुझे तो बहुत अच्छा लग रहा है। अब मैं इसे अपने वॉल पे लगाऊंगी या इसके लिए कुछ स्टैंड बनाऊंगी। जो ये एक छोटा सा है, ये coconut का एक छोटा सा है, प्यारा सा है। और ऐसे बहुत सारे के लिए भी मुझे एक छोटा सा प्यारा सा बॉक्स बनाना पड़ेगा।